Good morning students, we are just continuing our previous chapter. और आज अपन जो पढ़ने वाले हैं वो कॉन्सेप्ट नंबर ई है, यानी कि इस बुक का चैप्टर का retirement and death of a partner का, the preparation of P and L adjustments account, capital account and balance sheet. ठीक है, वैसे आपने ये दो वर्ड्स पढ़ रखे होंगे, कैपिटल अकाउंट और balance sheet. Student, P and L adjustment account क्या होता है, तो it would be just like your revaluation account. ठीक है, we can easily say that कि रिवैल्यूएशन अकाउंट के जैसा ही अकाउंट होता है जिसके अंदर अपन ये लिखते हैं that if there is any increase in value of an assets और लाइबिलिटी, ठीक है, if there is anything then we have to consider that particular transactions by way of writing it in a that particular account, means P and L adjustment account. ठीक है, तो अपन जब भी अगर कोई असेट्स या लाइबिलिटीज़ की रिवैल्यूएशन से रिलेटेड चीज़ होती है तो अपन उसको रिवैल्यूएशन ना बनाते हुए P and L adjustment account बना सकते हैं, या फिर ये, ये भी बोल सकते हैं कि रिवैल्यूएशन अकाउंट जैसे ही होता है। ठीक है, तो बस ये ध्यान रखिएगा कि ये अकाउंट जो होता है वो रिवैल्यूएशन जैसा होता है। अपन स्टार्ट करते हैं। जैसा आपको पता है अपन ने कल क्वेश्चन नंबर लास्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर 22 तक किया था, कैपिटल का एडजस्टमेंट सीख लिया था। अब अपन ये कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, ये कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, एक चीज़ बेटा मैं आपको जो बताना चाहती हूँ वो ये कि जब भी अपन किसी भी पार्टनर का रिटायरमेंट हो रहा है, मान लो कोई भी पर्सन अगर जा रहा है, तो अब फर्म क्या करती है, फर्म के पास अगर पैसे होते हैं तो फर्म इजीली उसको कैश में दे देती है कि हाँ चलो ठीक है, आपका इतना कैपिटल बनता है आप ले जाओ, इतना अमाउंट ऑफ गुडविल बनता है आप लेके चले जाओ। बट कुछ कंडीशंस में क्या होता है, फर्म के पास पैसे नहीं होते, तो इन that particular case अपन ये बोल सकते हैं कि the whatever would be your amount, ठीक है, which is due, जो भी आपका ड्यू अमाउंट होता है वो आप काय में ट्रांसफ़र कर सकते हो, आप ट्रांसफ़र कर सकते हो अपने लोन अकाउंट में। ठीक है, मतलब जो भी रिटायरिंग पार्टनर होगा उसको पेमेंट करने के लिए कितने मोड्स होंगे, दो मोड्स होंगे। जैसे मैं आपको यहाँ एक्सप्लेन कर देती हूँ कि अगर कोई पर्सन रिटायर्ड हो रहा है, एक मिनट पेन कहाँ गया, यस, ठीक है, अगर कोई पर्सन रिटायर्ड हो रहा है तो अपन दो तरीके से काम कर सकते हैं रिटायरमेंट के केस में। वन is that कि अगर आपके पास सफिशिएंट कैश है तो you can easily pay the amount, ठीक है, बट अगर आपके पास कैश नहीं होता है तो you can easily transfer, cash अगर नहीं है तो in that case you can easily transfer the amount to their loan account. आप काय में डाल सकते हो, लोन के अकाउंट में डाल सकते हो। क्लियर, ये चीज़ आप लोग समझ जाइएगा कि अगर पार्टनर को देने के लिए आपके पास कैश है तो दे दो, कोई दिक्कत नहीं है, कैश नहीं है तो आप लोन अकाउंट के अंदर वो अमाउंट ट्रांसफ़र कर सकते हो। ठीक है, तो ये काम भी अपन कर सकते हैं अमाउंट का, ये एडजस्टमेंट आप ध्यान रखिएगा, बाकी इसका थ्योरी पोर्शन आपको क्लियर हो ही जाएगा। ठीक है, तो अब अपन बात करते हैं रिवैल्यूएशन अकाउंट से रिलेटेड। तो क्वेश्चन अपन को ऐसा बोल रहा है 23 that Ravi, Som and Mangal were partners in a firm sharing profit in the ratio two is to three is to five. इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या था, two is to three is to five था। Their balance sheet on thirty first December two thousand seventeen was stood as follows. आपको बैलेंस शीट दे दी, जनरल रिजर्व दे दिया, क्रेडिटर्स दे दिया, कैपिटल दे दिया, बिल्डिंग फर्नीचर डेटर कैश दे दिया। ओके, अब अपन को ध्यान रखना है कि एडिशनल से स्टार्टिंग करनी है। So on first of January 2018 Mangal retires, Mangal चला जाता है। ठीक है, कौन गया, लास्ट वाला पर्सन गया। तो अपन ये चीज़ लिख सकते हैं कि पार्टनर कौन है, मैं यहाँ पे शॉर्ट में लिख रही हूँ आर एस और एम, रवि सोम मंगल। ठीक है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है Two ratio three ratio five, ठीक है। अब जा कौन रहा है? मंगल जा रहा है। कौन जा रहा है? मंगल जा रहा है, ठीक है। मतलब ये चला गया, ठीक है, ये अपन सोच सकते हो। तो अब न्यू रेशियो अगर nothing is mention in your question then new ratio would be two is to three, ये अपन बोल सकते हैं। बाकी आप कैलकुलेट भी कर सकते हो लॉन्ग मेथड से, कैलकुलेट करना रिमेनिंग वाला लॉजिक लगा के तो ईजिली आ जाएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन अपन को आगे बोल रहा है कि that on retirement prepare P and L adjustment account. Okay, तो अपन रिवैल्यूएशन अकाउंट टाइप बना लेते हैं, pre P and L adjustment account. आप हेडिंग दे देना P and L adjustment account. और क्वेश्चन ये बोल रहा है कि that to appreciate building and furniture by five percent, मतलब उनको ये समझ में आया कि बिल्डिंग और फर्नीचर को अपन को कितने परसेंट से अप्रिसिएट करना है, फाइव परसेंट से। ओके, तो देखो बिल्डिंग कितनी है, फोर्टी थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड का फाइव परसेंट अप्रिसिएट हो रहा है, मतलब बिल्डिंग अपनी इंक्रीज हो रही है, तो अपने लिए प्रॉफिट है या लॉस है, सिंपल सी बात प्रॉफिट का एलिमेंट है, ठीक है। तो अपन इसको क्या करने वाले, रिवैल्यूएशन अकाउंट में कौन सी साइड पर डालने वाले हैं, ये ध्यान रखना है। बेटा यहाँ पे हेडिंग आप लोग दे देना P and L adjustment account, P and L adjustment account, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर फॉर्मेट ऐसा बनेगा पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट, ठीक है। अब बिल्डिंग अपनी इंक्रीज हो गई, तो बिल्डिंग इंक्रीज हुई तो लिख देंगे क्या, by building account, by building account. अब हमारे पास बिल्डिंग थी कितनी, तो इंटरनली अपन लिख लेते हैं फोर्टी थाउजेंड की थी, फोर्टी थाउजेंड का फाइव परसेंट, फोर्टी थाउजेंड का फाइव परसेंट यानी कि टू थाउजेंड रुपीज़ कितने हो जाएंगे, टू थाउजेंड रुपीज़। ईजीली आप कैंसिलेशन करके फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी निकाल सकते हो। आगे क्वेश्चन बोल रहा है कि furniture was also increase by five percent, furniture भी फाइव परसेंट से इंक्रीज हुआ तो लिख देते हैं बाय फर्नीचर अकाउंट। फर्नीचर कितने का था, ट्वेंटी थाउजेंड का, इसका भी फाइव परसेंट। अब कॉमन सेंस लगाओ, दोनों का निकालना तो फाइव परसेंट है, चाहो तो कैलकुलेट भी कर सकते हो कि मल्टीप्लाई करके अल्टीमेटली वन थाउजेंड, या ये भी देख सकते हो फोर्टी थाउजेंड का फाइव परसेंट टू थाउजेंड होता है तो ट्वेंटी थाउजेंड का फाइव परसेंट कितना होगा, वन थाउजेंड होगा, ठीक है। थोड़ा सा एक ये प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप लोगों को ये चीज़ें आ जाएंगी। फिर क्वेश्चन बोल रहा है to provide for doubtful debts ten percent on debtor, हमको डेटर्स के लिए प्रोविजन कितना बनाना है, टेन परसेंट, यानी कि provision for doubtful debts create हो रहा है। देखो अब अपने पास डेटर है कितने, फिफ्टीन थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड में से टेन परसेंट है जो लोग पैसे नहीं देने वाले। अब नहीं देने वाले तो अपन क्या कर देंगे, फिफ्टीन थाउजेंड का टेन परसेंट निकालो, ये अपन को अमाउंट क्या हो गया, लॉस हो गया। तो इसको अपन कहाँ लिख देंगे, डेबिट साइड में लिख देंगे। तो लिख देते हैं to provision for doubtful debt as given in question की प्रोविजन क्रिएट करना है, तो लिख देते हैं फिफ्टीन थाउजेंड का ten percent which is one thousand five hundred, clearly calculate किया। फिर आगे क्वेश्चन बोल रहा है to discount the creditor by five percent, मतलब हमको जब क्रेडिटर को पे करना पड़ेगा तो उन्होंने बोला चलो ठीक है आप फाइव परसेंट का डिस्काउंट दे देना, तो अपन को वो प्रिपेयर करना पड़ेगा। अब आप देखिए कि क्रेडिटर कितने हैं, ट्वेल्व थाउजेंड, कितने हैं क्रेडिटर, ट्वेल्व थाउजेंड, इसमें से पाँच परसेंट हमको रिड्यूस्ड अमाउंट पे करना है, यानी अल्टीमेटली अपन को नाइन्टी फाइव परसेंट का पेमेंट करना है। तो अपन को फ़ायदा कितने परसेंट से हुआ, फाइव परसेंट से, तो अपन ये मेंशन कर देते हैं।
लिख देते हैं, फ़ायदा हो गया तो क्रेडिट में लिख देते हैं। तो by discount on creditor account, ठीक है, तो बाय डिस्काउंट ऑन क्रेडिटर यानी कि अपने पास टोटल क्रेडिटर कितने थे स्टूडेंट्स, ट्वेल्व थाउजेंड। ट्वेल्व थाउजेंड का कितना परसेंट बना रहे हैं अपन, फाइव परसेंट, यानी ट्वेल्व फाइव ज़ा sixty, six hundred rupees. Clear, double zero से डबल जीरो कैंसिल। आगे क्वेश्चन अपन को ये बोल रहा है that to provide for legal expenses rupees two hundred. अब अपन को कोई सा लीगल एक्सपेंसेस पे करना था, उसके लिए अपन को क्या करना है, टू हंड्रेड रुपीज़ का पेमेंट करना था, ठीक है। तो हमको लीगल एक्सपेंसेस के लिए कितना देना पड़ा एक्स्ट्रा, टू हंड्रेड। तो ये अपने लिए एक तरीके से लॉस है या फिर अपनी लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है इस केस में, ठीक है। तो ये एक्सपेंसेस है, सॉरी ये लीगल एक्सपेंसेस हैं, तो अपन इनको क्या कर देते हैं, इससे अपने को कहीं ना कहीं लॉस ही होने वाला है, तो इनको क्या कर देते हैं, डेबिट ऑफ रिवेल्यूशन अकाउंट या P and L adjustment account. Direct लिख देते हैं टू हंड्रेड रुपीज़ है तो टू हंड्रेड डायरेक्ट लिख देते हैं। अब अपन करते हैं क्या, अब क्वेश्चन पढ़ते हैं तो क्वेश्चन बोल रहा है दैट्स इट, इतना ही क्वेश्चन। तो अपन कैलकुलेट करते हैं कि प्रॉफिट होता है कि लॉस होता है। सो, सबसे पहले अपन टोटल करते हैं, तो टोटल करेंगे तो सबसे पहले देखो आप क्रेडिट की टोटल करो या डेबिट की, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको टोटल करनी है। अगर मैं क्रेडिट से स्टार्ट करती हूँ तो क्रेडिट की टोटल दिख रही है मेरे को दो तीन थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो मैं एक छोटा सा साइड में लिख लेती हूँ कि क्रेडिट में आ गए कितने रुपये, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। अब मैं डेबिट में गिनती हूँ तो डेबिट में मेरे को पता पड़ता है कितनी हो रही है, पंद्रह सौ प्लस दो सौ यानी कि सत्रह सौ। यहाँ पे कितनी हो रही है, वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड। तो आपको पता है बड़ी टोटल कितनी है, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो अपन लिख देते हैं यहाँ पे थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड और इससे अकाउंट क्लोज कर देते हैं। और बैलेंसिंग फिगर आप लोगों को पता है, आप इलेवन में बहुत अच्छे से बैलेंसिंग करना सीखे ही हैं, ठीक है। तो बैलेंसिंग क्या होती है, तो थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के अंदर से माइनस कर दो सत्रह सौ रुपये, तो अल्टीमेटली आ जाएगा कितना, वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, ठीक है। तो वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड को आप क्या करेंगे, अपन डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो लिख देते हैं टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ठीक है। मैंने पहले ही डिस्ट्रीब्यूट करके रखा है, रवि को, सोम को और मंगल को। अब कौन से रेशो में देना है, तो क्वेश्चन ने बोल रखा है, नथिंग इज मेंशन कि सॉरी दे रखा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में दे रखा है स्टार्टिंग में two is two three is two five में देना है, तो कोई दिक्कत नहीं, अपन two is two three is two five में दे देते हैं। अदरवाइज अगर क्वेश्चन नहीं देता तो क्या करते, इक्वली बांट देते। रवि का हो गया वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के अंदर टू बाई टेन, सोम का शेयर हो गया वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड में थ्री अपॉन में टेन, और मंगल का हो गया फाइव अपॉन में टेन। तो अल्टीमेटली अमाउंट आता है three eighty, five seventy, nine fifty. तीनों का टोटल करोगे वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड बाहर, दैट्स इट. ये चीज़ की तो आपको प्रैक्टिस होगी, आप इस चीज़ के यूज टू हो तो, ठीक है। अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you.